आदरणीय सुनने वालों, श्री राम के विचार सुनने के बाद जय श्री राम के नारे लगने लगे। तो राम ने सबको शांत करते हुए संबोधन किया, मेरे प्रिय साथियों, वानर सेना के महान योद्धाओं, आज विजय पर्व है। आप सभी का मैं हृदय से आभारी हूं। आपकी शक्ति, साहस और निष्ठा के बिना इस युद्ध में जीत संभव नहीं थी। मेरा सीता से मिलन संभव नहीं था। यह विजय आप सबके सहयोग का परिणाम है। LKSHAMAN, मेरे भाई, तुम प्रारंभ से ही मुझे अपना सहयोग देते आए हो। तुम्हारा सहयोग हमारी विजय की बुनियाद थी। सीता की खोज करते हुए SUGREEV, मेरी आपसे मित्रता हुई। आपने मित्र का धर्म निभाया, मुझे जी जान से सहयोग दिया। इतनी अल्प अवधि में इतनी शक्तिशाली विशाल वानर सेना एकत्र की। HANUMAN, तुमने लंका तक पहुंचकर सीता का पता लगाया और उसे सुरक्षित लाने का कार्य किया। तुम्हारा आदर्शवाद, साहस और विशेषज्ञता ने हमें आत्मविश्वास दिलाया। तुम महान योद्धा हो। VIBHISHAN, तुमने न्याय और धर्म की प्राथमिकता को समझकर हमारा साथ दिया, हमें सहयोग दिया, उचित समय पर हमारा मार्गदर्शन किया। तुम्हारे सहयोग ने हमें शक्ति प्रदान की है, हमें विजय दिलाई है। ANGAD, तुमने समय समय पर अपने योगदान से हमें नए रास्ते दिखाए हैं। जामवंत, नल, नील और हमारी सेना के एक एक वानर ने अपने साहस, समर्पण और वीरता से इस युद्ध को संभाला है। तुम सबका योगदान अत्यंत मूल्यवान साबित हुआ है। इस विजय का श्रेय आप सबको जाता है। आप सबके सहयोग से धर्म ने अधर्म को हराया है, उस पर विजय पाई है। यह विजय हमारे आपसी सहयोग, साहस, समर्पण और एकता का प्रतीक है। आप सबका आभार। इस प्रकार राम ने अपने सभी साथियों और सेना सदस्यों को उनके साहस और समर्पण के लिए सम्मानित किया और उन्हें विजय का श्रेय दिया। फिर पुनः उन्होंने कहा, हाँ, एक बात और, अब युद्ध समाप्त हो गया है। आपसी मनमुटाव अब समाप्त हो जाना चाहिए। अब न तो लंका के सैनिकों को वानर सेना से किसी प्रकार का द्वेष रखना है और न ही वानर सेना को लंका की प्रजा या लंका के सैनिकों से कोई द्वेष रखना है। मैंने पहले ही स्पष्ट कर दिया था कि लंका पर विजय पाने के बाद VIBHISHAN ही लंका के राजा होंगे। उसी वचन को पूरा करने का समय आ गया है। अब लंका के सिंहासन पर VIBHISHAN का राज्याभिषेक करना है। मुझे चौदह वर्ष का वनवास हुआ था। मेरे वनवास के अभी कुछ दिन शेष हैं, इसलिए मेरे लिए राज्य में प्रवेश अभी वर्जित है।
मेरे प्रतिनिधि के तौर पर मेरा भाई LKSHAMAN VIBHISHAN के राज्याभिषेक में उपस्थित रहेगा। अब आप सब महाराज VIBHISHAN के साथ लंका जाइए और इनका विधिपूर्वक राज्याभिषेक करवाइए। सीता से बिछुड़े बहुत समय हो गया है। राजाज्ञा द्वारा सीता को आजाद करवाकर मेरे पास ले आइए। HANUMAN ने उच्च स्वर में कहा, जय श्री राम। सभी ने नारा लगा दिया, जय श्री राम। फिर सबने लंका के भावी राजा का नारा लगाना शुरू कर दिया, महाराज VIBHISHAN की जय। लंकावासी महाराज VIBHISHAN की जय जयकार करते हुए LKSHAMAN, SUGREEV आदि के साथ VIBHISHAN को लंका में ले गए और विधिपूर्वक उसका राज्याभिषेक करवा दिया गया। VIBHISHAN का राज्याभिषेक हो गया। राजाज्ञा से अशोक वाटिका से माता सीता को ससम्मान राम शिविर ले जाया जा रहा था। LKSHAMAN दौड़ता हुआ राम शिविर में आ गया। श्री राम आंखें मूंद कर अपने आसन पर बैठे हुए थे। आनंद और उत्साह से भरकर LKSHAMAN ने राम से कहा, भ्राताश्री, भ्राताश्री, आप बाहर चलिए, माता सीता पधारने वाली हैं। राम ने अपने नेत्र खोले और LKSHAMAN को निहारते हुए गहरी सांस लेकर उससे कहा, LKSHAMAN, सीता को मेरे सामने लाने से पूर्व उसकी अग्नि परीक्षा होनी चाहिए। उसकी अग्नि परीक्षा की तैयारी करो। अचंभित होकर LKSHAMAN ने राम से पूछा, माता सीता की अग्नि परीक्षा? भैया, आप क्या कह रहे हैं? राम ने कहा, हां LKSHAMAN, मैं उचित कह रहा हूं, सीता की अग्नि परीक्षा। LKSHAMAN ने कहा, भैया, क्या आपको माता सीता पर संदेह है? राम ने कहा, नहीं LKSHAMAN, लेश मात्र भी मुझे सीता पर संदेह नहीं है। मैं दशरथ पुत्र राम अपने पिता की सौगंध खाकर कहता हूं कि मुझे अपनी पत्नी सीता पर पूर्ण विश्वास है। LKSHAMAN ने कहा, तो भ्राताश्री, ये अग्नि परीक्षा क्यों? राम ने कहा, LKSHAMAN, तुम जानते हो मुझे मर्यादा पुरुषोत्तम कहा जाता है। मुझे मर्यादित जीवन ही जीना है। सीता से बिछुड़े मुझे वर्ष भर से भी अधिक समय हो गया है। मर्यादा कहती है कि मुझसे मिलने से पूर्व सीता को अग्नि परीक्षा से गुजरना होगा। LKSHAMAN ने कहा, भ्राताश्री, मैं माता सीता को अग्नि परीक्षा देने हेतु कैसे कह सकता हूं? राम ने कहा, LKSHAMAN, ये मेरा आदेश है। लाचार होकर LKSHAMAN ने कहा, उचित है भैया, जैसी आपकी आज्ञा। LKSHAMAN बुझे मन से राम शिविर से बाहर आ गया। माता सीता पालकी से उतर रही थी। LKSHAMAN ने अपना सिर झुकाकर सीता से कहा, प्रणाम माता श्री, मुझे क्षमा कीजिए, मैं आपको अभी भ्राताश्री के पास नहीं ले जा सकता। भ्राताश्री ने मुझे आज्ञा दी है कि उनके पास जाने से पूर्व आपको अग्नि परीक्षा से गुजरना होगा। ऐसा सुनते ही लंका वासियों सहित बाहर खड़े सभी लोग हैरान हो गए। सीता ने कहा, पुत्र, उनकी आज्ञा शिरोधार्य है। अपने प्रभु से मिलने के लिए मैं अग्नि परीक्षा देने के लिए तैयार हूं। मैं तुम्हारे भ्राताश्री की आज्ञा की अवहेलना करने का पाप नहीं कर सकती, जबकि मैं पहले ही तुम्हारी प्रार्थना की अवहेलना करने के अपराध में बहुत लंबे समय तक अपने प्रभु से बिछुड़ने का दंड भोग रही हूं। तुम उदास मत हो, अग्नि परीक्षा हेतु प्रबंध करो। LKSHAMAN ने अग्नि परीक्षा का प्रबंध कर दिया तो राम अपने शिविर से बाहर आ गया। निरुत्तर होकर HANUMAN, LKSHAMAN, SUGREEV, VIBHISHAN, नल, नील, लंकावासी और वानर सेना की उपस्थिति में माता सीता ने हाथ जोड़कर प्रज्वलित अग्नि के सम्मुख खड़े होकर कहा, हे अग्निदेव, मैं जनक पुत्री भूसुता सीता मन, वचन और कर्म से अपने पति राम की पतिव्रता पत्नी हूं। अपने पति से बिछुड़कर यदि एक क्षण के लिए भी मेरा सत विचलित हुआ हो तो हे अग्निदेव, मुझे भस्म कर दें। इतना कहकर सीता जलती हुई अग्नि में प्रवेश कर गई और दूसरी ओर से सकुशल अग्नि से बाहर आ गई। माता सीता की पवित्रता के साक्षी बनकर HANUMAN ने उच्च स्वर में माता सीता का जयनाद कर दिया। माता सीता की जय, माता सीता की जय, और माता सीता की जय जयकार होने लगी। राम ने सीता को अपना लिया तो जय श्री राम, जय श्री राम के नारे गूंजने लगे। श्री राम के वनवास को चौदह वर्ष पूर्ण होने में अभी कुछ समय शेष था। अयोध्या पहुंचने में भी समय लगना था। जब VIBHISHAN ने अपना राजकार्य संभाल लिया तो राम ने VIBHISHAN से कहा, VIBHISHAN जी, मेरे वनवास पूरा होने में कुछ दिन शेष बचे हैं, इसलिए हमें जल्द ही लंका से प्रस्थान कर अयोध्या की ओर कूच करना है, क्योंकि भरत ने मुझे कहा था कि यदि मैं वनवास पूरा होने के साथ ही अयोध्या नहीं पहुंचा तो वह अपने प्राण त्याग देगा। VIBHISHAN ने कहा, प्रभु, आप चिंता मत कीजिए। SUGREEV और मैंने पहले ही आपके साथ अयोध्या जाने की योजना बना ली है। राम ने कहा, क्या VIBHISHAN जी, आप सब मेरे साथ चलेंगे? VIBHISHAN ने कहा, जी प्रभु, हम सबको आपका राज तिलक देखने की तीव्र लालसा है। राम ने कहा, मेरे अहोभाग्य, मैं तो संकोचवश आपको निमंत्रण नहीं दे पा रहा था। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपने मुझ पर परोपकार किए हैं। आपको मेरे साथ पाकर अयोध्या का राज परिवार बेहद आनंदित होगा। VIBHISHAN जी, तो आप जल्द ही लंका का राज अपने सहयोगियों को सौंपकर मेरे साथ चलने की तैयारी करें। SUGREEV जी, आप भी अपनी वानर सेना को उचित निर्देश देकर अयोध्या चलने की तैयारी करें। VIBHISHAN ने कहा, प्रभु, लंका में एक पुष्पक विमान है जो मन वांछित स्थान पर पहुंचाने में समर्थ है। हम सबके लिए उसमें पर्याप्त स्थान है और पर्याप्त समय में वो हमें अयोध्या पहुंचा देगा। आप कोई चिंता मत कीजिए, यात्रा का समुचित प्रबंध करके मैं आता हूं। VIBHISHAN लंका चले गया। SUGREEV ने वानर सेना को उनके कार्य सौंपकर उन्हें जाने का आदेश दे दिया। संपूर्ण वानर सेना लंका से कूच कर गई। VIBHISHAN ने लंका का कार्यभार अपने विश्वस्त मंत्रियों को सौंप दिया और यात्रा की तैयारी करके श्री राम के पास आ गया और राम से कहा, प्रभु, सभी तैयारियां हो गई हैं, आपकी आज्ञा हो तो चले, विमान तैयार है। राम ने कहा, ऐसा है तो चलो चलते हैं। सभी लोग शिविर से निकलकर पुष्पक विमान में बैठ गए। पुष्पक विमान आकाश मार्ग से होता हुआ श्री राम के आदेश से किष्किंधा, पंचवटी, चित्रकूट आदि में स्थित ऋषि मुनियों के आश्रम में थोड़ी थोड़ी देर विश्राम करते हुए उनका आशीर्वाद प्राप्त करते हुए अयोध्या की ओर चलने लगा। जब पुष्पक विमान भारद्वाज मुनि के आश्रम रुका तो राम ने HANUMAN से कहा, क्या कहा? मेरी अगली वीडियो में देखें। आगे की राम कथा सुनने के लिए आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब कर लीजिए। बोल सियावर रामचंद्र की जय।